तो hello hi guys, welcome back to your own academy Abhi Academy. दोस्तों BA BSc BCom CCS university से जो आज का एग्ज़ाम हुआ उसकी मैं आपके सामने आंसर शीट लेकर आया हूँ, आंसर की लेकर आया हूँ। तो जल्दी से मैच कर लीजिए कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आपने सही किए और कौन-कौन से गलत हो गए। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर जो हमारे पास एग्ज़ाम है उसका कोड नंबर है ए जीरो जीरो वन। तो आप इस, इस कोड के एग्ज़ाम को यदि देकर आए हैं तो जल्दी से मिलान कर लीजिए। यदि इस प्रकार का कोड या इस कोड का आपके पास पेपर नहीं है तब भी आप देख सकते हैं, क्योंकि इस कुछ सिर्फ क्वेश्चंस के जो नंबर हैं वही अलग-अलग हैं, बाकी क्वेश्चंस हर प्रकार के पेपर में वही हैं, सेम ही हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमारे पास पहला क्वेश्चन है, भारतीय खिलाड़ियों हेतु सम्मान पुरस्कार दिवस होता है, तो किस दिवस होता है? ऑप्शन दिए हुए हैं, तो इसमें जो सही ऑप्शन है, हम सिर्फ सही सही की बात करेंगे, सही ऑप्शन इसमें हम बी वाले को लगाने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, सेकंड क्वेश्चन है कि ओलंपिक ध्वज के पांच वृत्त दर्शाते हैं, तो किस चीज़ को दर्शाते हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, यानी कि संसार के महाद्वीप को दर्शाते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा। तीसरा है, ओलंपिक के आदर्श वाक्य फोर्टियस दर्शाता है। फोर्टियस का क्या अर्थ है? तो फोर्टियस शब्द का अर्थ होता है उच्चतर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। फोर्थ है, भारत ने सर्वप्रथम विश्व कप क्रिकेट जीता। तो सभी को पता होगा कि भारत ने सर्वप्रथम विश्व कप उन्नीस सौ तिरासी में ही जीता था। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका इस सही जवाब हम लगा देंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हैं, इसमें फिफ्थ क्वेश्चन में पूछ रहा है कि संतुलित आहार निम्न के लिए आवश्यक होता है: अच्छी आदतें, मानसिक स्वास्थ्य, समुचित वृद्धि एवं विकास, शारीरिक स्वास्थ्य। तो इसके लिए हम सही ऑप्शन जो इसका लगाएंगे वो लगाएंगे ऑप्शन नंबर डी, यानी कि शारीरिक स्वास्थ्य के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, सिक्स क्वेश्चन है, शरीर के लिए ऊर्जा प्राप्ति का प्रमुख स्रोत है प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट या विटामिन। तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि विटामिन इसका सही जवाब लगा देंगे। संतुलित आहार में पाया जाता है वसा, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन या उपरोक्त सभी। तो संतुलित आहार, आहार में सभी चीज़ें पाई जाती हैं, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब लगा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट में कह रहा है, एक सामान्य व्यक्ति के प्रतिदिन ऊर्जा की आवश्यकता होती है, तो सामान्य व्यक्ति को लगभग 2400 किलो कैलोरीज की आवश्यकता होती है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब लगा देंगे। भारत ने दूसरी बार विश्व कप क्रिकेट कब जीता? तो दूसरी बार, दूसरी बार 2011 में विश्व कप जीता था, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब लगा देंगे। टेंथ क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा का उद्भव किस देश से माना जाता है? तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि चीन इसका सही जवाब लगा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन में कह रहा है, व्यक्तित्व की विशेषता क्या है? सामाजिकता, सामंजस्यता, आत्मचेतना या उपरोक्त सभी। तो सामाजिकता भी होती है, सामंजस्यता भी होती है, आत्मचेतना भी होती है, तो इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर डी यानी कि उपरोक्त, उपरोक्त सभी हम लगा देंगे।
ट्वेल्थ है प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी के लेखक हैं। तो प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी के हमें लेखक बताने हैं। ऑप्शन है William James, Michael Lee, Watson या महात्मा गांधी। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी यानी कि वॉटसन हम लगा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसमें ऑप्शन नंबर ए यानी कि विलियम जेम्स हम सही जवाब लगा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, चलते हैं थर्टीन क्वेश्चन की तरफ। थर्टीन में कह रहा है एशियाई खेलों में कौन सा पदक नहीं प्रदान किया जाता। तो स्वर्ण भी प्रदान किया जाता है, रजत भी दिया जाता है, लोह पदक नहीं दिया जाता है एशियाई खेलों में। तो ऑप्शन नंबर सी ही इसका सही जवाब लगा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, फोर्टीन है खेल मनोविज्ञान के जनक हैं। तो खेल मनोविज्ञान के जनक कौन है? ऑप्शन है क्लार्क, विलियम वुडवर्थ या सिंगर। तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि विलियम इसका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में कह रहा है कि वृद्धि एवं विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं वंशानुक्रम, वातावरण, पोषण या उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी इसका सही जवाब लगा देंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में कह रहा है स्वास्थ्य निर्भर करता है व्यायाम पर, वातावरण पर, वंशानुक्रम पर या उपरोक्त सभी पर। तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि उपरोक्त सभी इसका सही जवाब लगा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, सेवनटीन में कह रहा है शारीरिक शिक्षा के आयाम होते हैं शारीरिक आयाम, मानसिक आयाम, सामाजिक आयाम या उपरोक्त सभी। तो शारीरिक शिक्षा जो है इन सभी आयामों पर आयामों पर कार्य करती है। तो उपरोक्त सभी हम इसके इसका आंसर लगा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, एटीन है खेल एक है संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया या विशेषण। तो खेल जो है वो एक भाव होता है एक प्रकार का, तो उसको हम संज्ञा कहेंगे। और संज्ञा में भी यदि पूछता तो हम भाववाचक संज्ञा इसको कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में कह रहा है कि लोह का प्रमुख स्रोत है मांस, दालें, सब्जियां या उपरोक्त सभी। तो इसमें जो सर प्रमुख स्रोत होता है जो लोह अयस्क का यानी कि आयरन का, वो होती हैं सब्जियां। तो सब्जियां इसका सही जवाब लगा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, ट्वेंटी में कह रहा है स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारक हैं संतुलित आहार, वंशानुक्रम, स्वास्थ्य सेवाएं या उपरोक्त सभी। तो स्वास्थ्य को ये सभी चीज़ें प्रभावित करती हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब लगा देंगे। ट्वेंटी वन है किसने कहा कि मनोविज्ञान मानव प्रकृति का अध्ययन करता अध्ययन है। तो ऑप्शंस हैं Michael Thomas, William James, Woodworth या ई जी बेरिंग। तो इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर डी यानी कि ई जी बेरिंग लगा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है खेल क्रियाओं में थकान का कारण है मानसिक तनाव, लैक्टिक एसिड बनना, शारीरिक क्रियाओं की कमी, अव्यवस्थित खेल का मैदान। तो इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर बी यानी कि लैक्टिक एसिड का बनना होता है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर 23 में कह रहा है शिक्षा में शारीरिक शिक्षा का महत्व कब से माना जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए ही इसका सही जवाब हो जाएगा, यानी कि 18वीं शताब्दी से। विकास को प्रभावित करने वाला महत्वपूर्ण कारक है आयु, लिंग, पोषण या उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी इसका सही जवाब हो जाएगा। आधुनिक मनोविज्ञान अध्ययन करता है, किसका अध्ययन करता है? व्यवहार का, मन का, आत्मा का या चेतना का? तो आधुनिक जो मनोविज्ञान है वो व्यवहार का अध्ययन करता है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। कैल्शियम का प्रमुख स्रोत है दूध, मक्खन, अंडा या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सब दूध में भी कैल्शियम होता है, मक्खन में भी होता है, लेकिन जो प्रमुख स्रोत है वो है अंडा, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब लगा देंगे। क्वेश्चन नंबर 27 है पीटी का पूर्ण रूप है। तो पीटी जो हम करते हैं उसका पूर्ण रूप पूछ रहा है, तो उसका ऑप्शन नंबर बी यानी कि फिजिकल ट्रेनिंग पूर्ण रूप होता है, तो ऑप्शन नंबर बी को ही सही कर देंगे। 28 है वृद्धि का सबसे अधिक प्रभावित करने वाला कारक है, तो व्यायाम, आहार, वंशानुक्रम या उपरोक्त सभी। तो वृद्धि को जो है ये सभी चीज़ें प्रभावित करती हैं, तो उपरोक्त सभी हम यहाँ पर ऑप्शन लगा देंगे। किसने कहा स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन निवास करता है? किसका कथन है ये कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मन निवास करता है? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि अरस्तु, इंग्लिश में एरिस्टोटल जिनका नाम कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, थर्टीन है, थर्टी है क्वेश्चन, ओलंपिया शहर स्थित है, तो कहाँ पर स्थित है? रूस में, ग्रीस में, फ्रांस में या लंदन में? तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि ग्रीस इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 31 है परसोना परसोना शब्द का शाब्दिक अर्थ है कदकाठी, श्रेष्ठ पुरुष, मुखौटा या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो परसोना शब्द का जो शाब्दिक अर्थ है वो है ऑप्शन नंबर सी यानी कि मुखौटा, तो ऑप्शन नंबर सी को ही लगा देंगे। दो राष्ट्रमंडल खेलों के बीच का अंतराल होता है 3 वर्ष, 2 वर्ष, 4 वर्ष या 1 वर्ष। तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि 4 वर्ष हम इसका सही जवाब लगा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, प्राचीन ओलंपिक खेलों पर रोक लगाने वाले सम्राट थे, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि थियोडोसियस या Theodosius, option number A. Thirty fourth है व्यक्तित्व का आयाम नहीं है, सामाजिक आयाम, आर्थिक आयाम, शारीरिक आयाम या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो व्यक्तित्व का आयाम नहीं है कह रहा है, तो सामाजिक तो होता है, आर्थिक भी होता है, शारीरिक भी होता है, तो ऑप्शन नंबर डी ही इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 35 में कह रहा है कि प्रथम 2020 क्रिकेट विश्व कप किसने जीता? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि भारत। भारत ने ही प्रथम 2020 क्रिकेट विश्व कप को जीता था। ठीक है फ्रेंड्स, 36 है प्रथम एफ्रो एशियन खेल किस देश ने आयोजित किए? तो इसका भी सही जवाब ऑप्शन नंबर बी यानी कि भारत हो जाएगा। किस देश ने प्रथम एशियाई खेल आयोजित किए? इसका भी जवाब भारत यानी कि ऑप्शन नंबर डी भारत हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, किसने कहा शिक्षा जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है? राजेंद्र प्रसाद, महात्मा गांधी, डॉक्टर जाकिर हुसैन या श्री नरेंद्र मोदी। तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि डॉक्टर जाकिर हुसैन इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ सैंतालीस में, बावन में, अड़तालीस में या 1920 में? तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि उन्नीस सौ अड़तालीस इसका सही जवाब हो जाएगा। शारीरिक शिक्षा का स्वर्णकाल किस काल को कहा जाता है? रामायण काल, महाभारत काल, एथेंस काल या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि एथेंस काल इसका सही जवाब हो जाएगा। ओलंपिक ध्वज के द्वितीय व्रत का रंग होता है, तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि पीला इसका सही जवाब हो जाएगा। शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य है मानसिक विकास, शारीरिक विकास, सामाजिक विकास या उपरोक्त सभी। तो तीनों ही प्रकार के विकास को करना शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य होता है। तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि इस उपरोक्त सभी इसको लगा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट है डब्ल्यू एच ओ का पूर्ण रूप है, तो डब्ल्यू एच ओ का पूर्ण रूप होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। मिल्खा सिंह संबंधित हैं मुक्केबाजी से, एथलेटिक्स से, कबड्डी से या कुश्ती से। तो ऑप्शन नंबर सी यानी ऑप्शन नंबर बी, बी यानी कि एथलेटिक्स इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है friends, option number B. Bharat का राष्ट्रीय खेल है तो हॉकी भारत का राष्ट्रीय खेल है, सी हो जाएगा। भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना हुई 1950 में, सैंतालीस में, 20 में या 14 में। तो 1920 यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, 47 है मनोविज्ञान की कितनी शाखाएं होती हैं? तो मनोविज्ञान की जो मुख्य रूप से शाखाएं देखी जाती हैं वो चार देखी जाती हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हम लगा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए। खेल प्रदर्शन निम्न पर निर्भर करता है, धन पर, अभ्यास पर, मित्र पर या समय पर। तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि अभ्यास पर इसका सही जवाब लगा देंगे। मानव में क्रोमोसोम्स की संख्या होती है 21 जोड़े, 22 जोड़े, 23 जोड़े या 24 जोड़े। तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि 23 जोड़े इसका सही जवाब हो जाएगा। स्वस्थ व्यक्ति का सामान्य रक्तदाब होता है 80 से 120, 80 से 150, 80 से 180 या 180 से 220। तो 80 से लेकर 120 इसका सही जवाब लगा देंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये तो ये थे स्टार्टिंग के फिफ्टीन को फिफ्टी क्वेश्चंस हमारे जो आज के B A B S C B com में क्वालिफाइंग एग्जाम में आए थे। अगली वीडियो में जल्द ही मैं लेकर आता हूँ जो अगले फिफ्टी क्वेश्चंस हैं उनका सॉल्यूशन। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि तेरह तारीख में जो आपका एग्ज़ाम आने वाला है भारतीय संस्कृति एवं राष्ट्रीय गौरव का, उसके भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस और जो कुछ मॉडल पेपर्स हैं और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको लेकर आने वाला हूं इसी चैनल पर। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।